हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं पवन और आप देख रहे हैं pawan infotech चैनल। दोस्तों, एक्सेल के अंतर्गत फार्मूला और फंक्शन की सीरीज में आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे मैक्स फंक्शन का उपयोग करना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। थियरी के लिए हेडिंग नोट करेंगे मैक्स, जिसका मतलब होता है अधिकतम। मैक्स फंक्शन का उपयोग सेलेक्टेड रेंज अथवा सेल में मैक्सिमम वैल्यू को देखने के लिए किया जाता है। इसका रूल होता है दोस्तों equal max open parenthesis first cell colon last cell close parenthesis enter. इसके स्थान पर चाहें तो आप दूसरा भी इसका रूल अप्लाई कर सकते हैं, equal max open parenthesis select your range close parenthesis enter, या equal max open parenthesis cell one comma cell two comma cell three close parenthesis enter. ऐसे जितने सेल होंगे कामा लगा लगा कर आप उसमें मैक्सिमम वैल्यू को प्राप्त कर सकते हैं। इसके आधार पर दोस्तों एक एग्जाम्पल हम क्वेश्चन देख लेते हैं। एग्जाम्पल है क्लास 10 में अमन 500, अरुण 485, प्रदीप 450, संदीप 430 व अनुज ने 400 अंक प्राप्त किया, तो बताइए कि सबसे अधिक अंक किसने प्राप्त किया या इन सब में से सबसे अधिकतम अंक किसका है। तो उसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपको एक्सेल वर्कशीट के अंतर्गत इसका टेबल तैयार करना होगा। तो चलिए सीधे हम चलते हैं अपने एक्सेल वर्कशीट के अंतर्गत। एक्सेल प्रोग्राम को ओपन करने के लिए कंप्यूटर के कीबोर्ड से विंडो प्लस आर की प्रेस करें। ऐसा जैसे करेंगे रन का डायलॉग बॉक्स ओपन होकर आ जाएगा, जहां पर आपको टाइप करना है एक्सेल और ओके को क्लिक करना है या एंटर की प्रेस करना है। तो फिलहाल मैं ओके को क्लिक कर देता हूं। जब ही ओके को क्लिक करेंगे या एंटर की प्रेस करेंगे तो एक्सेल का स्टार्टअप विंडो खुलकर आ जाएगा, जहां पर आपको सबसे पहले ब्लैंक वर्कबुक को क्लिक करना होगा। और ज्यों ही ब्लैंक वर्कबुक को आप क्लिक करते हैं तो बुक वन वर्कशीट के साथ एक्सेल प्रोग्राम ओपन होकर आ जाएगा, जैसा कि अभी आप हमारे डेस्कटॉप स्क्रीन पर देख रहे हैं। अब दोस्तों यहाँ पर कंप्यूटर के कीबोर्ड से कंट्रोल की प्रेस करके रखें और अपने माउस से स्क्रॉल व्हील को मॉनिटर की तरफ स्क्रॉल करें, जिससे कि यह पेज जूम इन हो जाएगा। अपनी इच्छा अनुसार दोस्तों पेज को कस्टमाइज कर लें, mean zoom in zoom out करके रखें, जिससे कि आसानी से कैरेक्टर दिखाई दे और जितना टेबल हो वो टेबल पूरे स्क्रीन पर दिखे और अच्छे से समझ में आए। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग दोस्तों यहाँ पर हमको टेबल तैयार करना है। तो सबसे पहले वाले खाने में यहाँ पर टाइप करेंगे स्टूडेंट्स नेम, टैब की प्रेस करेंगे और दूसरे खाने में टाइप करेंगे मार्क्स, एंटर की प्रेस करेंगे और सबसे पहले सबका नाम टाइप कर लेंगे। जैसे सबसे पहले नाम था अमन, दूसरे स्टूडेंट का नाम था अरुण, तीसरे का नाम था प्रदीप, चौथे का नाम है संदीप, पांचवे का नाम है अनुज। एंटर की प्रेस करेंगे, अगले खाने में चले जाएँगे। अब अप एरो की की मदद से दोस्तों सबसे पहले वाले सेल में चले जाएँगे और राइट एरो की की मदद से B1 सेल एड्रेस के अंतर्गत आकर एंटर की प्रेस करेंगे। जब ही एंटर की प्रेस करेंगे B2 वाले सेल में आ जाएँगे। अब सबकी यहाँ पर मार्क्स को आपको टाइप कर लेना है। तो सबसे पहले अमन का है 500, एंटर की प्रेस करेंगे। अरुण का है चार सौ पचासी, एंटर की प्रेस करेंगे। प्रदीप का है 450, एंटर की प्रेस करेंगे। संदीप का है 430, एंटर की प्रेस करेंगे। अनुज का है 400। दोस्तों यह तो टेबल बहुत छोटा है, ऐसे बहुत बड़ा लंबा सा डेटा हो जिसमें कम से कम हजारों स्टूडेंट का रोल नंबर, मार्क्स और नाम हो, तो उसमें से मैक्सिमम नंबर को निकालना हो तो इस फंक्शन का उपयोग करेंगे। फिलहाल हम छोटे एग्जाम्पल पर यह समझ लेते हैं ताकि आपको स्पष्ट यह समझ में आ सके। अब दोस्तों सबसे पहले इसे व्यवस्थित कर लेते हैं। व्यवस्थित करने के लिए ए और बी के बीच में जो सेपरेटर आपको नजर आ रहा है इसे डबल क्लिक करेंगे। जैसे डबल क्लिक करेंगे यह ऑटो एडजस्ट हो जाएगा। अब दोस्तों इसको डायगोनल सबसे पहले सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद सेंटर अलाइन को क्लिक करना है और यदि आपका टेबल अलाइन में नहीं डिस्प्ले हो रहा हो, व्यवस्थित रूप में नहीं दिख रहा हो, तो जो एक कॉलम है इसे सेलेक्ट करके यहाँ पर लेफ्ट अलाइन को सेट कर लें और सबसे पहला वाला जो हेडर है उसे सेलेक्ट करके सेल कलर, टेक्स्ट कलर और बोल्ड कर लें। अब दोस्तों देखेंगे तो यह टेबल में दिख रहा होगा और यदि आपको बॉर्डर नहीं दिख रहा होगा तो सबसे पहले इसे सेलेक्ट करके यहाँ पर ऑल बॉर्डर को क्लिक करके ऑल बॉर्डर को हम यहाँ पर अप्लाई कर लेंगे। अब दोस्तों देखेंगे तो स्टूडेंट नेम के अंतर्गत हमने सारे स्टूडेंट का नाम टाइप कर लिया है और दूसरी तरफ हमने मार्क्स को भी यहाँ पर टाइप करके रखा है। अब यहाँ पर मैक्सिमम मार्क या मैक्स नंबर जो हम निकालने वाले हैं यहाँ पर वह टाइप कर लेंगे, जिससे कि हमको यह पता लगे कि हम किसके बारे में बात कर रहे थे या हमारा आंसर यहाँ पर क्या आने वाला है। अगर जो पहले से ही कोई फॉर्मेटिंग हो और उसी फॉर्मेटिंग स्टाइल को यहाँ पर अप्लाई करना हो तो पहली फॉर्मेटिंग को क्लिक करें, फॉर्मेट पेंटर को क्लिक करें और उस सेल हेडर को सिलेक्ट करें, वह फॉर्मेटिंग यहाँ पर अप्लाई हो जाएगी। अब इस खाने में दोस्तों हमको फंक्शन चलाना है, उसके लिए आपको टाइप करना इक्वल मैक्स, टैब की प्रेस करना है। जो ही आप टैब की प्रेस करेंगे तो ऑटोमेटिक ही मैक्स फंक्शन के साथ साथ ओपन पैरेंथेसिस भी आ जाएगा। अब यहाँ पर सबसे पहले दोस्तों या तो आप इस रेंज को सेलेक्ट कर लें या फर्स्ट सेल को सेलेक्ट करके कॉलन लगाकर लास्ट सेल को आप क्लिक करें या एक एक सेल एड्रेस को कामा लगाकर आप अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों इसका तीनों रूल अभी हमने वीडियो के शुरू में थियोरेटिकल आपको बताया था, यहाँ पर तीनों का उपयोग करके हम यहाँ पर समझने वाले हैं। सबसे पहले दोस्तों इसे सेलेक्ट कर लेते हैं, फर्स्ट से लेकर लास्ट तक जितना भी हमारा सेल एड्रेस है जिसमें कि उनके मार्क्स टाइप किए गए। तो यहाँ पर देखेंगे तो यह रेंज काम कर रहा है B two colon B six.
शिफ्ट के साथ ज़ीरो की प्रेस करेंगे, क्लोज पैरेंथेसिस के लिए एंटर की प्रेस करेंगे, आंसर आ जाएगा यहाँ पर दोस्तों 500। क्यों 500 दोस्तों? क्योंकि इस मार्क्स के अंतर्गत सबसे अधिकतम जो वैल्यू है वो है 500। इसी को अगर जो दोस्तों आप दूसरे वे में चलाना चाहते हैं तो दूसरे सेल एड्रेस के अंतर्गत टाइप करें इक्वल मैक्स टाइप की और सबसे पहले वाले सेल एड्रेस को सिलेक्ट कर लें तो सबसे पहला हमारा सेल एड्रेस है B two, कॉलन शिफ्ट के साथ सेमी कॉलन की को प्रेस करेंगे, कॉलन आ जाएगा। और अगला हमारा सेल एड्रेस है बी सिक्स, इसे टाइप करके शिफ्ट के साथ ज़ीरो की प्रेस करके एंटर की प्रेस करेंगे, आंसर आ जाएगा 500। अगर जो तीसरे नंबर रूल की बात कर लें दोस्तों तो किसी भी सेल एड्रेस के अंतर्गत आपको इक्वल साइन लगाना है, टाइप करना है मैक्स, टाइप की प्रेस करना है first cell comma second cell comma third cell comma fourth cell comma fifth cell, ऐसे ही जितने भी सेल एड्रेस होंगे दोस्तों कामा लगा लगा कर सेलेक्ट कर लेंगे और शिफ्ट के साथ ज़ीरो की प्रेस करेंगे तो यहाँ पर क्लोज पैरेंथेसिस आ जाएगा। ज़ीरो की ध्यान रहे दोस्तों कि नंबर रो से आपको लाना है, न कि न्यूमेरिक कीपैड से। फाइनली इतना टाइप करने के बाद एंटर की प्रेस करेंगे, आंसर आपका आ जाएगा 500। तो इस प्रकार दोस्तों आज के वीडियो में आपने सीखा मैक्स फंक्शन का उपयोग करना और मैक्स फंक्शन को तीन तरीके से चलाना। आशा करते हैं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसे ही दोस्तों रोज हम टिप्स एंड ट्रिक की वीडियो इस चैनल पर अपलोड करते रहते हैं। अगर जो दोस्तों आपको एक्सेल की 200 से अधिक फार्मूला और फंक्शन की पीडीएफ या उसकी वीडियो चाहिए सीखने के लिए तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने एक डेमो लिंक रखा है, तो उसे डाउनलोड कीजिए और उसके सारे स्टेप को फॉलो कीजिए, वो पीडीएफ आपको मिल जाएगा। मिलते हैं दोस्तों आपको new video new tips and trick के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।